Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 8 अप्रैल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएंगे और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the new foreign secretary of India? Bharat के नए विदेश सचिव कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा विनय मोहन क्वात्रा बने हैं। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। इंडियन गवर्नमेंट ने आईएफएस विनय मोहन क्वात्रा को भारत का नया जो विदेश सचिव है ये अपॉइंट किया है और ये प्रेजेंट के अंदर मार्च 2020 से नेपाल में भारत के दूत के रूप में ये कार्यरत थे। इससे पहले हमारे विदेश सचिव कौन थे? ये थे हर्षवर्धन श्रृंगला थे। तो ये हर्षवर्धन श्रृंगला का स्थान लेने वाले हैं। कौन लेने वाला है? विनय मोहन क्वात्रा लेने वाले हैं। जो हर्षवर्धन श्रृंगला है ये 30 अप्रैल 2022 को ये क्या रिटायर हो गए और क्वात्रा 1988 बैच के भारतीय विदेश सेवा अधिकारी है जिन्हें विदेश सेवा में 32 सालों का इनको अनुभव है। चलिए अपॉइंटमेंट से रिलेटेड बात कर रहे हैं तो टॉप 5 नेशनल अपॉइंटमेंट्स के बारे में हम जान लेते हैं। Who has become the new secretary of Financial Service Department? तो ये कौन बने हैं? संजय मल्होत्रा बने हैं। Who has become the new agriculture secretary in the Department of Agriculture and Farmer Welfare? तो ये कौन बने हैं? मनोज आहूजा बने हैं। Who has become the new chief economic adviser of India? तो ये बने हैं डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन बने हैं। Who has become the new director of Forest Research Institute? तो ये बनी है Renu Singh. Who has been appointed as the new steel secretary of India? तो ये बने हैं Sanjay Kumar Singh. Second number question है, who has started the initiative named Nature and Green to tackle the problem of plastic pollution? Plastic प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए प्रकृति और हरित नामक पहल को किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है भूपेंद्र यादव के द्वारा। ए इसका करेक्ट आंसर है। ये हमारे केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री है और इन्होंने ये जो पहल है इसको शुरू किया है। और इन्होंने क्यों शुरू किया है इसको? तो बेहतर पर्यावरण के लिए हमारी जीवन शैली में किए जा सकने वाले छोटे बदलाव के बारे में लोगों को अवेयरनेस बढ़ाने के लिए जो शुभंकर है प्रकृति, इसका आज शुभारंभ किया गया है। और इस इनिशिएटिव्स के बारे में हम डिटेल से बात करें तो देश में प्रभावी प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन सुनिश्चित करने के लिए पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा विभिन्न हरित पहल को शुरू किया गया है। और प्लास्टिक प्रदूषण की जो समस्या है, इससे निपटने के लिए भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को खत्म करने का संकल्प लिया है। और प्लास्टिक हमारे समय की सबसे महत्वपूर्ण पर्यावरणीय चिंताओं में से एक के रूप में ये उभरा है और भारत हर साल 35 लाख टन प्लास्टिक कचरा पैदा करता है, जिसमें प्रति व्यक्ति प्लास्टिक कचरा पिछले पांच वर्षों में लगभग दो गुना हो गया है। तो इसके लिए कौन सी जो पहल है ये शुरू की गई है? प्रकृति और हरित नामक जो पहल है ये शुरू की गई है। चलिए टॉप फाइव कैंपेन के बारे में हम बात कर लेते हैं जो अभी रिसेंटली शुरू हुए हैं। Which state will start the Parai Shikshalaya campaign to conduct classes in the open ground for pre-primary student? तो ये जो कैंपेन है ये स्टार्ट किया जाएगा वेस्ट बंगाल के अंदर। Which state government has started the CLAP campaign for the cleanliness cleanliness of rural areas? तो ये कहाँ पे चलाया गया है? क्लैप कैंपेन आंध्र प्रदेश के अंदर। The government of which state has started Pankh Abhiyan to make girls and women self reliant? तो ये जो कैंपेन है ये चलाया गया है मध्य प्रदेश के अंदर। जो ये पंख अभियान है ये मध्य प्रदेश के द्वारा चलाया गया है। और पंख का मतलब क्या है? इनके हर वर्ड से मतलब है, पी से मतलब है प्रोटेक्शन, ए से मतलब है अवेयरनेस और एन से मतलब है न्यूट्रिशन और के का मतलब है नॉलेज और एच का मतलब है हेल्थ। और ये लड़कियों के लिए ये चलाया गया है। Which Indian Defence Force started Operation Sard Hawa? तो ये चलाया जाता है बीएसएफ के द्वारा। Which technology platform has launched Aware Water campaign? तो ये चलाया गया है ट्विटर के द्वारा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, when is the International Sports Day 2022 for development and peace celebrated? विकास और शांति हेतु अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 6 अप्रैल को। सी इसका करेक्ट आंसर है। विकास और शांति हेतु अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल को विश्व स्तर पर ये मनाया जाता है और इस क्षमता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 6 अप्रैल को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली द्वारा विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में इसे घोषित किया गया था। और इस दिन को अपनाना संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव अधिकारों की उन्नति और सामाजिक और आर्थिक विकास पर खेल के सकारात्मक प्रभाव की बढ़ती मान्यता को ये दर्शाता है। और आईडीएसडीपी 2022 का जो वैश्विक विषय है, मतलब थीम है, ये क्या कही गई है? ये रखी गई है securing a sustainable and peaceful future for all, इस बार की थीम रखी गई है। मतलब सभी के लिए एक सतत और शांतिपूर्ण भविष्य की सुरक्षा और खेल का योगदान जो मानव अधिकारों और सतत विकास को आगे बढ़ाने के लिए एक उपकरण के रूप में खेल के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए दिन के उत्सव का अवसर पैदा करता है।
और इस विषय के तहत न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय जलवायु संकट को दूर करने में खेल की भूमिका को पहचानेगा और ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने और जलवायु परिवर्तन के खिलाफ कार्रवाई को ये उजागर करेगा। तो ये जो डे है ये सेलिब्रेट किया गया है 6 अप्रैल को ये किया गया है। चलिए टॉप फाइव डेज के बारे में हम रिवाइज कर लेते हैं। 20 मार्च को हमने वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे के रूप में मनाया है। वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम मनाया है हमने 21 मार्च को। वर्ल्ड स्लीप डे हमने 18 मार्च को मनाया है। ग्लोबल रिसाइकलिंग डे हमने 18 मार्च को मनाया है और इंटरनेशनल डे ऑफ एक्शन 2022 ये हमने सेलिब्रेट किया है 14 मार्च को। फोर नंबर क्वेश्चन है, who will become the new chief of Indian army? भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बनेंगे? तो ये बनने वाले हैं मनोज पांडे और ये किसका स्थान लेने वाले हैं? ये एम एम नरवणे का स्थान लेने वाले हैं। डिटेल से हम इनके बारे में बात करें तो vice chief lieutenant general Manoj Pande थल सेना अध्यक्ष बनने के लिए पूरी तरीके से ये तैयार है, क्योंकि अभी जो सेना प्रमुख है जनरल एम एम नरवणे, जिन्हें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पद के लिए सबसे आगे के रूप में इन्हें देखा जा रहा है, इस महीने के लास्ट तक ये रिटायर होने वाले हैं। और जनरल नरवणे के बाद कार्यालय में सबसे वरिष्ठ होने के नाते लेफ्टिनेंट जनरल पांडे पद संभालने वाले हैं। और पिछले तीन महीनों में कुछ शीर्ष अधिकारियों के सेवानिवृत्त होने के बाद में लेफ्टिनेंट जनरल पांडे सबसे वरिष्ठ बन गए हैं। और इस बीच वर्तमान सेना प्रमुख general M M Naravane chief of defence staff के पद की दौड़ में सबसे आगे हैं, क्योंकि ये पद पिछले साल दिसंबर में खाली हो गया था, क्योंकि तत्कालीन chief of defence staff general Bipin Rawat का कोयम्बटूर के पास एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनका निधन हो गया था। तो इनकी जगह कौन आने वाले हैं? एम एम नरवणे आने वाले हैं। और एम एम नरवणे की जगह कौन आने वाले हैं? तो ये मनोज पांडे आने वाले हैं। इंडियन आर्मी के बारे में हम बात करें तो ये एस्टेब्लिश्ड हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1895 को। इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में मिलेगा। इंडियन आर्मी डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं? 15 जनवरी को करते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन है, who has been honoured with Chameli Devi Jain award 2021 for outstanding female media person? उत्कृष्ट महिला मीडिया कर्मी के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है आरिफा जौहरी को। ए इसका करेक्ट आंसर है। मुंबई की एक पत्रकार है आरिफा जौहरी, इनको एक उत्कृष्ट महिला मीडिया कर्मी 2021 के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है और मीडिया फाउंडेशन ने इसकी घोषणा की है। आरिफा जौहरी मुंबई महाराष्ट्र में स्क्रॉल इन के लिए काम करती है और 2020 में नीतू सिंह को यह अवार्ड मिला था और ये ये गांव कनेक्शन मीडिया हाउस से जुड़ी है। चमेली देवी जैन पुरस्कार भारत में उन महिला मीडिया कर्मियों के लिए पत्रकारिता के क्षेत्र में वार्षिक प्रतिष्ठित मान्यता है जिन्होंने सामाजिक विकास, राजनीति, समानता, लैंगिक न्याय, स्वास्थ्य, युद्ध और संघर्ष और उपभोक्ता मूल्यों जैसे विषयों पर रिपोर्ट दी है। और इस अवार्ड की जो स्थापना है ये 1980 में वर्गीस और चमेली देवी के परिवार के द्वारा की गई थी। चलिए अवार्ड से रिलेटेड बात कर रहे हैं तो लास्ट टॉप फाइव अवार्ड के बारे में हम इसे रिवाइज कर लेते हैं। Who has been honoured with the Stockholm water prize 2022, तो ये मिला है विल्फ्रेड ब्रूटसर्ट को। Who has been awarded the first prize in the category of best state in the National Water Award 2022, तो इसके अंदर जो राष्ट्रीय जल पुरस्कार है इसमें सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में जो पहला पुरस्कार किसे दिया गया है ये उत्तर प्रदेश को मिला है। Who has been awarded the Abel Prize 2022, तो ये मिला है डेनिस पार्नेल सुलिवन को। Who has won the Governor of the Year Award at the Central Banking Awards 2022, तो ये मिला है मारियो मार्सेल को जो चिली के हैं। Who has won the 13th Green Storm Photography Award 2022, तो ये दिया गया है मोहम्मद रजा को। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, which company has launched a super app named Neo to expand the digital division. Digital division का विस्तार करने के लिए नियो नामक सुपर ऐप को किस कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है टाटा ग्रुप के द्वारा। 20 का करेक्ट आंसर होगा। 7 अप्रैल को टाटा समूह अपने बहुप्रतीक्षित सुपर ऐप न्यू को लॉन्च करेगा और ये सॉफ्टवेयर गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड के लिए उपलब्ध रहेगा। टाटा समूह का मुख्य लक्ष्य अपने डिजिटल डिवीजन का विस्तार करना है ताकि वह अमेजन, फ्लिपकार्ट और रिलायंस समूह के जियो मार्ट जैसे बाजारों के नेताओं के साथ में प्रतिस्पर्धा कर सके। टाटा का न्यू ऐप एक ही प्लेटफॉर्म पर हवाई जहाज, होटल, दवाएं, किराने का सामान एक साथ लाएगा। टाटा न्यू एक ऑल इन वन प्लेटफॉर्म होगा जो कंपनी की सभी सेवाओं को एक साथ एक ऐप में लाता है। ऐप के माध्यम से विशेष ऑफर, प्रोत्साहन और बहुत कुछ उपलब्ध होने वाला है और ये परेशानी मुक्त खरीदारी और भुगतान प्रक्रिया के लिए वन स्टॉप शॉप होने वाला है। तो इस प्लेटफॉर्म को किसने लॉन्च किया है? टाटा ग्रुप के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। टाटा न्यू ऐप खर्च के लिए प्रोत्साहन के रूप में न्यू कॉइन देता है जिसे अन्य सेवाओं के लिए एक्सचेंज किया जा सकता है। टाटा ग्रुप की बात करें तो ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था 1868 के अंदर। इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर मिलेगा। इसके प्रेसिडेंट हैं नटराजन चंद्रशेखरन और इसके फाउंडर कौन थे? जमशेदजी टाटा थे। सेवन नंबर क्वेश्चन है, which woman has topped the report Hurun richest self made woman in the world 2022 release by Hurun research institute. Hurun research institute द्वारा जारी report Hurun richest self made woman in the world 2022 में शीर्ष स्थान पर कौन सी महिला रही है? तो ये रही है वू यजुन रही है। 20 का करेक्ट आंसर होगा।
ये लॉन्ग फॉर जो कंपनी है इसकी मालिक है, तो ये इसके अंदर शीर्ष पे रही है। इंडिया की बात करें तो जो फाल्गुनी नायर है इसके अंदर जो इंडिया की एक ही जो महिला है इस लिस्ट में चुनी गई है और ये इस लिस्ट में दसवें पोजीशन पे है। ये जो नायका है, नायका जो कंपनी है इसकी फाउंडर है। इसके अंदर सेकंड पोजीशन पे जो रही है ये रही है फैन होंगवेई रही है। ये हैंगली पेट्रोकेमिकल कंपनी की मालिक है। और वांग लाइचुन की बात करें तो ये थर्ड पोजीशन पे रही है। ये लक्स शेयर प्रिसीजन इंडस्ट्री से रिलेटेड है। डिटेल से हम इस लिस्ट के बारे में बात करें तो लॉन्ग्स फोर की सह संस्थापक Wu Yujun Hurun research institute द्वारा जारी report Hurun richest self made woman in the world 2022 के अंदर ये टॉप स्थान पे रही है और वू यूजुन चीन की रहने वाली है। और हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा जारी Hurun richest self made in the world 2022 की जो इंडेक्स है इसके अकॉर्डिंग विश्व में 124 स्वनिर्मित महिला अरबपति है और चीन विश्व की स्वनिर्मित महिला अरबपतियों में से 78 के साथ दो तिहाई योगदान देता है। और इसके बाद में आया है संयुक्त राज्य अमेरिका, जहां पर कितनी महिलाएं चुनी गई है, 25 महिलाएं। और यूनाइटेड किंगडम जहां से है 5 के साथ में ये रहा है। और नायका की जो फाउंडर है, मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ फाल्गुनी नायर, ये 7.6 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ में इस लिस्ट में 10वें स्थान पे रही है और ये शीर्ष में रहने वाली 10 में से एकमात्र ये भारतीय है। और the top 3 womens in the list की हम बात करें तो वू यूजुन इसके अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रही है, सेकंड पोजीशन पे रही है फैन होंगवेई और थर्ड पोजीशन पे वांग लाईचुन रही है। और 10वें पोजीशन की बात करें तो ये जो भारत की रही है, कौन रही है, फाल्गुनी नायर रही है, जो नायका की फाउंडर और सीईओ है। एट नंबर क्वेश्चन है, Gangaur Mahotsav is celebrated in which state? Gangaur Mahotsav किस राज्य में मनाया गया है? तो ये मनाया गया है राजस्थान के अंदर। इसके करेक्ट आंसर होगा राजस्थान में ये मेनली ये जो फेस्टिवल है ये मनाया जाता है। और गणगौर जो फेस्टिवल है ये राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों के अंदर भी ये मनाया जाता है। और ये राजस्थान के सबसे इम्पोर्टेंट फेस्टिवल्स में से एक है और ये पूरे स्टेट के अंदर बड़े ही उत्साह के साथ में ये मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है इसके बारे में हम बात करें तो जो अविवाहित महिलाएं अच्छे पति पाने के लिए गौरी का आशीर्वाद लेने के लिए उनकी पूजा करती है। गौरी का मतलब माता पार्वती से है तो उनकी पूजा करती है। और विवाहित महिलाएं स्वास्थ्य, कल्याण, सुखी वैवाहिक जीवन और अपने पति की लंबी उम्र के लिए उनकी पूजा करती है। और चैत्र के पहले दिन होली, मतलब होली के अगले दिन से ये जो फेस्टिवल है ये स्टार्ट हो जाता है और कितने दिन तक चलता है, ये 16 दिन तक ये चलता है। चलिए राजस्थान की बात कर रहे हैं तो current affairs from top 5 Rajasthan के बारे में हम रिवाइज कर लेते हैं। Which state of Rajasthan has celebrated its foundation day on 30 March 2022? तो इस बार इन्होंने 73 नंबर का जो अपना फाउंडेशन डे है ये मनाया था।
इसकी जो स्थापना हुई थी ये 30 मार्च 1949 को हुई थी। Where is the world famous Maru festival organise तो ये कहाँ मनाया जाता है? राजस्थान के जैसलमेर में ये मनाया जाता है। Which state of India has the largest number of households electrified through solar based system under Saubhagya scheme? जो सौभाग्य योजना है, इसके तहत भारत के किस राज्य में सौर आधारित सिस्टम के माध्यम से जो विद्युतीकृत घरों की संख्या है ये सबसे ज्यादा है? तो ये भी कहाँ पे है? राजस्थान के अंदर, क्योंकि राजस्थान के अंदर क्या होती है? गर्मी ज्यादा पड़ती है, सूरज की किरणें सीधी पड़ती है। Where will the Vayu Shakti exercise be organised by the Indian Air Force? भारतीय वायुसेना द्वारा वायु शक्ति अभ्यास का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा पोखरन, राजस्थान के अंदर। Which state has announced a budget of rate 10 crore of promote animal husbandry? तो ये राजस्थान में की गई है, मतलब पशुपालन के लिए 10 करोड़ रुपए का जो बजट की घोषणा है ये यहाँ पे की गई है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, who has written the book decoding Indian Babudom? Decoding Indian Babudom नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये लिखी गई है अश्वनी श्रीवास्तव के द्वारा। अश्विनी श्रीवास्तव द्वारा लिखित विटास्टा पब्लिक प्राइवेट लिमिटेड द्वारा प्रकाशित डिकोडिंग इंडियन बाबूडोम जो नामक जो बुक है इसको रिलीज किया गया है। और इस बुक के अंदर है क्या? तो ये जो बुक है ये भारत की नौकरशाही व्यवस्था को कवर करने वाले पत्रकार की एक अपनी तरीके की पहली बुक है और ये आम आदमी के दृष्टिकोण से भारत की जो प्रशासनिक व्यवस्था है और जो शासन है इसके कामकाज पर ये प्रकाश डालती है। तो ये जो बुक है ये लिखी गई है अश्वनी श्रीवास्तव के द्वारा। टेन नंबर क्वेश्चन है, which has become the first country in the world to give legal right to protect wild life from abuse? वन्य जीवों को दुर्व्यवहार से बचाने के लिए कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है इक्वाडोर बन गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। वन्य जीवों को दुर्व्यवहार से बचाने के लिए दक्षिण अमेरिका देश इक्वाडोर ने एक अनोखी पहल की है और ये दुनिया का पहला देश बन गया है जिसने वन्य जीवों को कानूनी अधिकार देने का फैसला किया है। तो ये कौन सा बन गया है? इक्वाडोर बन गया है। और जानवरों पर बढ़ते अत्याचार और प्रताड़ना के मामलों को गंभीरता से लेते हुए दक्षिण अमेरिका इक्वाडोर ने एक अनोखी पहल स्टार्ट की है और ये दुनिया का पहला देश है जिसने वन्य जीवों को कानूनी अधिकार देने का फैसला किया है। और ये फैसला देश के सर्वोच्च न्यायालय ने एक बंदर एस्ट्रेलिटा के मामले की सुनवाई के दौरान ये सुनाया है। तो ये बन गया है इक्वाडोर बन गया है। चलिए 7 अप्रैल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद ने मानव अधिकारों और जलवायु परिवर्तन के लिए दुनिया का पहला स्वतंत्र विशेषज्ञ किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है डॉक्टर इयान फ्राई को।
इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, किसने अवैध टिकटिंग के खिलाफ ऑपरेशन उपलब्ध नामक एक अभियान चलाया है? तो ये चला है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स सर्विसेज के द्वारा, आरपीएफएस के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय समुद्री दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 5 अप्रैल को ये मनाया जाता है। गलती से मैंने कल इसको 2 अप्रैल बता दिया था, तो आप इसे करेक्ट कर लेना। 5 अप्रैल को ये जो डे है नेशनल मैरीटाइम डे, ये सेलिब्रेट किया जाता है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, भारत में सबसे कम बेरोजगारी दर वाले राज्यों में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो सबसे कम जो बेरोजगारी है ये कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ के अंदर है। 20 का करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, क्वीन ऑफ फायर नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये जो बुक लिखी गई है ये देविका रंगाचारी के द्वारा लिखी गई है। इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, हंगरी के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो हंगरी के जो प्रधानमंत्री बने हैं ये है विक्टर ऑर्बन बने हैं। 20 का करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, India water and marine show का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है कोची के अंदर, केरला के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्कूल चलो अभियान को किस जिले से शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है श्रावस्ती, उत्तर प्रदेश से शुरू किया गया है। इसका करेक्ट आंसर होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, आपातकाल के दौरान जनता के लिए कावल उथवी ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो ये जो ऐप है ये लॉन्च किया गया है एम के स्टालिन के द्वारा। बीस का डी इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्र और महिलाओं के विकास के लिए घरेलू ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने किस नाम से एक नया प्लेटफॉर्म शुरू किया है? तो ये शुरू किया है फ्लिपकार्ट फाउंडेशन के नाम से। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये था कल का StudyGlows question. Football tournament AFC महिला एशिया कप भारत 2022 का खिताब किस देश की टीम ने जीत लिया है? तो ये जीत लिया है चाइना के द्वारा जीता गया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आपके लिए आज का StudyGlows question. How many marks out of 100 did India get in the Global Digital Skill Index 2022 released by Salesforce? Salesforce द्वारा जारी ग्लोबल डिजिटल स्किल सूचकांक 2022 में भारत को 100 में से कितने अंक मिले हैं? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ जाकर आप उन, उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.